हेलो 42 अब ही वादान आपका एक्जिमर के इस नए वीडियो एपिसोड में आज कल स्वेम को स्वस रखने के लिए लोग तमाम तरह के उपाय कर रहे हैं इन उपायों में प्रोबाइटिक्स का भी इस्तिमाल सामिल है आखिर ये प्रोबाइटिक्स कितने हैं मददगार यही है आज के इस वीडियो का विश है जिसमें आज आज आप जानेंगे कि क्या होते हैं गुड और बैड बैक्टीरिया antibiotics क्या है, antibiotics के नुखसान क्या है probiotics क्या है, probiotics के प्राकिर्तिक्स रोत कौन से है और क्या probiotics लेना है फाइदे मंद जैसे प्रस्णों के जबाब जरा विस्तार से ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आज आज आपकी जानकारी के लिए और आईए अब बास सुरू करते हैं कि क्या होते हैं good और bad bacteria दरसल हमारे सरीर में good और bad दोनों तरीके के bacteria होते हैं bad bacteria की वजह से जब बिमारी होती है तो doctor antibiotics देते हैं जिनसे bacteria खत्म हो जाते हैं लेकिन इन antibiotics से कई good bacteria भी खत्म हो जाते हैं good bacteria का काम हमारे digestive system को दुरुस्त रखना होता है और इनके खत्म होने से balance भी कर जाता है antibiotics के साथ probiotics खाने से good bacteria हमारी body में कायम रहते हैं यही है probiotics का सिध्धान और आईए अब बात करते हैं antibiotics क्या हैं माल लीजिए कि आपके गले में हलका infection है और infection होने पर आप तुरन डॉक्टर के पास गए और जल्दी fit होकर आप वापस भी अपने काम पर जाना चाहते हैं क्योंकि लोग बीमारी में वक्त बरबाद नहीं करना चाहते हैं दूसरी और डॉक्टर भी अपने मरीज की उम्मीदों पर खड़ा उतरने के लिए फोरण antibiotics लिख देते हैं जिससे ठीक होने में लगने वाला समय आधा हो जाए ज यानि infection के लिए जिम्मेदार bacteria में फर्क नहीं कर पाती वह दोनों तरह के bacteria पर हमला करती है ऐसे में बुरे bacteria के खत्म होने से infection पर नियंतरन हो जाता है लेकिन साथ ही अच्छे bacteria भी खत्म हो जाते हैं जिससे diarrhea जैसी दिक्कत भी हो जाती है और आईए अब बात करते हैं antibiotics के न है कि पेट अपसेट है थोड़े समय के लिए इस्तेमाल की जाने वाली antibiotics से ज़्यादा दिक्कत नहीं आती इनका इस्तेमाल बंद करते ही मरीज सामानने हो जाता है मगर जो लोग लंबे समय तक antibiotics यूज करते हैं उनमें कई बार vitamins और दूसरे पोशक तत्नों की कमी भी हो जा से कई बार मरीज के सरीर में अच्छे बैक्टीरिया मर जाते हैं प्रोबाइटिक्स एंटिबाइटिक्स से खत्म हो चुके बैक्टीरिया की आबादी बढ़ाने में मददगार होते हैं ऐसे मामलों में probiotics को आतों के लिए फायदे मन कई तरह के vitamin capsule से बहतर माना जाता है और देखा गया है कि एंटिबाइटिक्स के साथ प्रोबाइटिक्स लेने वाले मरीज दूसरे मरीजों की तुलना में जल्द स्वस्त होते हैं और आईए अब बात करते हैं कि प्रोबाइटिक्स के प्राकिर्तिक स्रोत कौन से हैं प्रोबाइटिक्स वाले पेपदार जैसे य पेट अपसेट होने के कई मामलों में आम भारती घरों में दही चावल खाने का चलन काफी पुराना है। खमीर बनने की वज़ा से दूत दही में तबदील हो जाता है। और इस पूरी प्रकिरिया में उसमें तमाम गुड बैक्टिरिया पनप जाते हैं जो कि पेट के लिए फायदे मंद होते हैं। इसके बाद दूसरे गुड बैक्टिरिया का सुरूत है किम्ची। इसे बनाने के लिए गोभी को काली मिर्च, मूली, गाजर और फिस्ट सॉस के साथ मिलाकर खमीर बनने के लिए रख देते हैं और इसके बाद इसका इस्तेमाल करते हैं। किम्ची के बाद तीसरा प्रोबैोटिक्स है अचार आम, नीबू, आवला, अधरक, लहसुन, हरी मिर्च, जैसे चीजों के इस्तेमाल से धूप में रखकर बनाया अचार प्रोबैोटिक्स का अच्छा सुरूत है। अगर आपका वजन जादा है तो आपको डॉक चाकलेट लेने से बचना चाहिए और आप पना वजन अगर कम करना चाहते हैं तो हमारे Fat to Fit सिरीज के वीडियोस से मदद ले सकते हैं इन वीडियोस का लिंक हमने डिस्किप्शन में दे रखा है इसके अलामा कैपसूल के फॉर् करते हैं सबसे ही अच्छ प्रस्ण की कि क्या probiotics हैं फायदे मन्द डॉक्टरों को कहना है कि probiotics का कोई नुकसान नहीं देखा जाता ऐसे में मरीजों को हम antibiotics के साथ probiotics लेने की सला देते हैं मगर इस संबंद में अब तक कोई analysis या research नहीं हुई है कि ये कितने फायदे मंद है ऐसे में यह कहना मुश्किल है कि probiotics हर मरीज के लिए फायदे मंद होते हैं और उसे diarrhea से बचा सकते हैं Research में ये बात सावित होती है कि probiotics के प्राकृतिक सुरोतों का इस्तेमाल करने से हमें सेहत पर अच्छा असर देखने को मिलता है कुछ लोग यह भी दलिल देते हैं कि एंटिबाइटिक्स शरीर के भीतर मौजूद अच्छे बैक्टीरिया को मार सकती है तो प्रोबाइटिक्स के बैक्टीरिया पर भी असर दिखा सकती है ऐसे में मरीज के लिए कितना भी प्रोबाइटिक्स दिया जाए जब तक एंटिबाइटिक्स का इस्तेमाल नहीं बंद होगा तक तक उसको कोई फायदा नहीं होगा इसलिए अभी इस भी से पर बहुत ही एनलेसिस की जरुवत है और याकुड यह से जो ब्रैंड मार्केट में अभी उपलब्ध है उनके साथ एक बहुत बड़ी समस्या यह है कि उनमें चीनी बहुत प्रचूर मात्रा में होती है जो हमारे सरीर के लिए जादा फायदे मन नहीं होती तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप और हमें उम्मीद है कि हमारे इस वीडियो से आपको प्रोबाइटिक्स के बारे में जानने में मदद जरूर मिली होगी और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे किसी से शेयर भी जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद नमस्कार